हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं all exams hub channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बार फिर से regular assistant professor, associate professor और प्रोफेसर की वैकेंसीज़। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमने हाईलाइट किया हुआ है यहाँ पर पहले ही, यहाँ पर आप देख पाएंगे, ये देखिए यहाँ पर रेगुलर वैकेंसीज़ हैं रेगुलर बेसिस पर। और यहाँ पर आपको दो तरह से आपको अप्लाई करना होगा, यानी कि दो प्रोसेस हैं। आपको यहाँ पर ऑनलाइन फॉर्म तो फिल करना ही करना है, साथ में उसकी हार्ड कॉपी को भी आपको भेजना होगा 25/9/2023 तक, वो भी स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू, इंडिया पोस्ट से ही भेजिएगा, बाकी और किसी मीडियम में एक्सेप्टेड नहीं होते हैं फॉर्म। ठीक है, इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा। फ़ीस आपकी जो लगेगी वो डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू आपको पे करनी होगी। यहाँ पर जनरल, OBC और बाकी अदर कैटेगरीज़ के लिए यहाँ पर 590 रुपये फ़ीस है और SC और ST candidates के लिए सिर्फ यहाँ पर 295 रुपीज़ यहाँ पर फ़ीस रखी गई है, इंक्लूडिंग 18% GST आपका इसमें जो है वो भी रहेगा। ओके, और can be submitted through demand draft, ये मैंने आपको बता दिया। और किसके फेवर में रहेगा ये आपको जमा करना होगा, यानी कि जो DD आपका बनेगा वो बनेगा in favour of registrar MRSPTU Bathinda, payable at Bathinda. तो इससे आप समझ गए होंगे कि ये वैकेंसी पंजाब से हैं, भटिंडा से हैं और रेगुलर बेसिस पर ये वैकेंसीज़ हैं। और अब हम देख लेते हैं कि वैकेंसीज़ हैं कहाँ से दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे ये है महाराजा रणजीत सिंह पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी भटिंडा, यहाँ से ये वैकेंसीज़ ओपन हुई हैं। एडवर्टीज़मेंट नंबर आप ये देख सकते हैं, एडवर्टीज़मेंट नंबर है DPR/504। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ज़्यादा वैकेंसीज़ नहीं है, लेकिन सभी वैकेंसीज़ रेगुलर हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे school of agriculture science and engineering में दोस्तों यहाँ पर एसोसिएट प्रोफेसर की एक वैकेंसी है और असिस्टेंट प्रोफेसर की एक वैकेंसी है। और यहाँ पे फिर यूनिवर्सिटी बिजनेस स्कूल में आप देखेंगे एसोसिएट प्रोफेसर की एक वैकेंसी है। Then यहाँ पर GZS school of architecture and planning, यहाँ पर प्रोफेसर की एक और एसोसिएट की 3 वैकेंसीज। Then यहाँ पर computational science and computer applications में यहाँ पर आप देखेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर की 2 वैकेंसीज़ हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर की एक एक वैकेंसी यहाँ पर और है, जो कि है PIT Rajpura और PIT GTB गढ़ मोगा। तो ये I think इनके अलग कैंपसेज हैं, यहाँ पर भी वैकेंसीज अवेलेबल हैं, इसीलिए इन्होंने यहाँ पे इसको अलग से हाईलाइट किया हुआ है। और यहाँ पर एरोनॉटिकल या एरोस्पेस इंजीनियरिंग, इसमें भी वैकेंसी है असिस्टेंट प्रोफेसर की। ये है आपका PSAEC Patiala में 2 वैकेंसीज हैं, एक जनरल और एक SC category के लिए। तो यहाँ पर जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं, जिनके पास ये सब्जेक्ट हैं या आपके किसी जानने में आपके किसी फ्रेंड के पास ये क्वालिफिकेशन है या इनको जिसने इस सब्जेक्ट में ये डिग्रीज़ ली हो, आप उनको रेफ़र कर सकते हैं, वीडियो शेयर कर सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे आप एसोसिएट प्रोफेसर के लिए यहाँ पर इन्होंने मांगा है कि PhD होना चाहिए और 55% मार्क्स आपके होने चाहिए, साथ ही 8 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस आपका होना चाहिए, रिसर्च स्कोर आपका एटलीस्ट 75 होना चाहिए। और बाकी यहाँ पर आप इसमें लिखा हुआ है कि कम से कम 7 पब्लिकेशंस भी आपके होने चाहिए।
Then यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए PhD degree and masters degree दोनों ही मांगा गया है 55% मार्क्स के साथ में, और साथ में आपके पास UGC NET, CSIR NET या फिर जो भी अदर कोई एग्जाम अगर कंडक्ट होता है इस तरीके का तो वो आपके पास होना चाहिए। और बाकी यहाँ पर 2009 2016 के अकॉर्डिंग अमेंडमेंट्स के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर लोग जो हैं वो एग्जेम्प्ट रहेंगे नेट, सेट और स्लेट से, तो ऐसे लोग डायरेक्टली यहाँ पर PhD के बेसिस पर अप्लाई कर पाएंगे। बाकी आप नीचे देखेंगे यहाँ पर फिर से Associate Professor, Professor इन सब की जो है क्वालिफिकेशन दी गई है अलग अलग जो सब्जेक्ट हैं उसके अकॉर्डिंग, तो इसको आप चेकआउट कर लेंगे। यहाँ पे computer science and computer application की दी गई है। Then इसके बाद यहाँ पर एरोनॉटिकल एंड एरोस्पेस इंजीनियरिंग के बारे में डिटेल दिया गया है। और जो लोग सेपरेटली अप्लाई करना चाहते हैं, यानी कि दो अलग अलग सब्जेक्ट में अप्लाई करना चाहते हैं, तो उन्हें दो अलग अलग फॉर्म भरने होंगे, अलग अलग फीस सबमिट करनी होगी और अलग अलग उन्हें पोस्ट भी करना होगा उनको, ठीक है। और बाकी यहाँ पर वेटेज वगैरह के बारे में बताया गया है तो उसको आप रीड कर लें। नोटिफिकेशन को आप लोग एक बार ज़रूर रीड करें जो भी लोग यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। और candidate must paste his her passport size photograph on the application form, तो एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको अपनी फोटोग्राफ भी लगानी है। और यहाँ पर एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है, इससे पहले इनका एक नोटिफिकेशन आया था कुछ दिनों पहले जिसका नाम था DPR 466। तो जिन लोगों ने इसमें अप्लाई किया था तो उसमें कहा गया है कि अगर वो लोग फिर से अप्लाई करना चाहते हैं तो उन्हें फ्रेश अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। और अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके एप्लीकेशन प्रोसेस के ऊपर। तो इसका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इनका जॉब्स का पेज है और यहाँ पर जब आप विजिट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है advertisement for the post of, ये आप देख सकते हैं ये पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है DPR 504। तो कोरिगेंडम भी यहाँ पे आया हुआ है 28 तारीख को ही। Advertisement and details of the teaching post भी यहाँ पे दिया है। एक बार कोरिगेंडम चेक कर लेते हैं कि इसमें क्या अपडेट इन्होंने दिया है। कोरिगेंडम में फिलहाल ऐसा कुछ भी नहीं है। मेन हम बात करते हैं यहाँ पर link for online application form की। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये देखिए इनका लॉगिन पोर्टल आ जाएगा, लेकिन हमें सबसे पहले रजिस्टर करना होगा। तो रजिस्टर पर क्लिक करिए और यहाँ पर name of applicant, father's name, institute select कर लीजिए। यहाँ पर जिस इंस्टीट्यूट में आप अप्लाई करने वाले हैं जो कि मैंने आपको नोटिफिकेशन में दिखाए हैं। फिर डिपार्टमेंट आप सेलेक्ट कर लेंगे, वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा जब आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए हमने इसको इस पहले ऑप्शन को ही सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ पर आप देखेंगे डिपार्टमेंट शो हो गया है। Then यहाँ पर आप email ID, phone number, draft number और यहाँ पर ड्राफ्ट डेट और बैंक नेम, ये सारी चीज़ें आपको डालने के बाद रजिस्टर पर क्लिक करना है। तो ड्राफ्ट नंबर मतलब आपका डिमांड ड्राफ्ट का जो नंबर होता है वो आपको डालना होगा, ड्राफ्ट की जो डेट है, बैंक नेम है। तो पहले यहाँ पर आपको DD बनवाना होगा, उसके बाद आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए पहले DD बनवा लीजिए, उसके बाद आप आकर के यहाँ रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। 25 तारीख तक आपको हार्ड कॉपी में भी सारी चीज़ों को भेजना होगा। तो I hope आपको वैकेंसी पसंद आई होगी। जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करिएगा और इसी तरह की regular teaching, non teaching vacancies के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस तरह की रेगुलर वैकेंसीज आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहती हैं। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।